हरिओम, आप लोगों का Maya Graphics में फिर से स्वागत करते हुए आज क्या है Coreldraw में एक Logistics का Logo design बनाएंगे। तो उसके लिए क्या है, पहले एक एलिप्स टूल लेता हूँ, लेके कंट्रोल को होल्ड करते हुए ड्रैग किया मैंने। विथ साइज में आपको बताने जा रहा हूँ। पहले इसको अभी मैं क्या करता हूँ, एक हंड्रेड बाय हंड्रेड एम एम देता हूँ। अभी इसको आप क्या करो, कॉपी पेस्ट करो। कॉपी पेस्ट करने के बाद अभी इसका जो विड्थ है इसको वन ट्वेंटी फाइव रखता हूँ और इसका जो हाइट है इसको थर्टी रख के एंटर दिया मैंने। तो देखो भी ऐसा आ गया। तो अभी इसको मुझे क्या करना है, और एक आउटर सर्कल क्रिएट करना है विथ इक्वल डिस्टेंस आपको क्रिएट करना है। तो उसके लिए अभी मैं क्या करता हूँ, इधर कंटूर टूल लेता हूँ। कंटूर लेके इधर कंटूर प्रॉपर्टी में क्या है, इधर आउटसाइड कंटूर करके है, आउटसाइड लेता हूँ मैं। अभी देखो ये टेन एम एम है, आप चाहे तो इसको कम ज़्यादा कर सकते हैं। अभी के लिए इसको नाइन रखा है मैंने, ये समझो इसको नाइन रखा है मैंने। सो अभी मैं क्या करता हूँ, इसको आपको क्या करना है, इधर राइट क्लिक करके इसको ब्रेक करना है। ब्रेक करने से देखो ये अलग हो गया। अभी अभी एक फ्री हैंड टूल से एक लाइन ड्रॉ करता हूँ। इधर क्या यहाँ से क्लिक करके ऐसे एक लाइन ड्रॉ किया मैंने। अभी इस लाइन को जो सेंटर में जो ये है इसको होल्ड करके ड्रैग करता हूँ। जैसे इधर स्नैप होता है क्लिक को छोड़ दिया मैंने। अभी क्या है, इस सेंटर से फिर से इसे ड्रैग करके जैसे इधर क्वाड्रेंट करके स्नैप होता है, माउस राइट क्लिक करके लेफ्ट क्लिक छोड़ दिया मैंने। तो और एक एक कॉपी बना है अभी। अभी मुझे क्या करना है, अभी देखो ये थोड़ा ये लाइन जो आ रहा है ये आर्क में आ रहा है, इधर एक मुझे एरो क्रिएट करना है। तो इस आर्क के साथ ही वो एरो आना चाहिए। तो उसके लिए अभी मैं क्या करता हूँ, इधर फ्री हैंड टूल में इधर क्या है टू पॉइंट लाइन करके है, इस टूल में आता हूँ। इसमें आपको क्या करना है, इधर परपेंडिकुलर टू पॉइंट लाइन करके है, इसको लेना है। इसको लेके यहाँ पे आता हूँ मैं, यहाँ पे ऐसे देखो भी एज करके आपको दिखा रहा है, ऐसे ड्रैग करता हूँ तो देखो भी उसके साथ साथ वो परपेंडिकुलर में ही आ रहा है। सो अभी यहाँ पे एज करके जैसे ही आता है तभी इधर क्लिक को छोड़ देता हूँ मैं, इसको थोड़ा जूम करता हूँ। अभी इसको आप क्या करो, इसे यहाँ से और के कैसे लाइन ड्रैग करता हूँ, ड्रैग करके जैसे ही इधर एज करके आता है तभी आपको क्लिक छोड़ देना है। सो इतना करने के बाद अभी मैं क्या करता हूँ, शेप टूल से इस लाइन को सिलेक्ट करता हूँ। सिलेक्ट करके इसको मुझे क्या करना है, ऑब्जेक्ट में आके कन्वर्ट आउटलाइन टू ऑब्जेक्ट करना है। सो देखो अभी ये क्या हुआ, ऐसे ऑब्जेक्ट हुआ है अभी। अभी इसको मुझे क्या करना है, अभी देखो यहाँ पे क्या है, ऐसे लाइंस है। अभी इस पॉइंट को सिलेक्ट करता हूँ मैं, सिलेक्ट करके इधर क्या है प्लस करता हूँ, ऐड नोड करके है, इसको क्लिक किया मैंने। तो देखो अभी ये नोड क्या है इधर आ रहा है। मुझे क्या चाहिए, इधर सेंटर में चाहिए, इस लाइन के सेंटर में चाहिए। तो उसके लिए इसको एक बार अंडू करता हूँ। अंडू करके आपको क्या करना है, इस पॉइंट को सिलेक्ट करना है। अभी देखो इस पॉइंट को सिलेक्ट करके अभी मैं क्या करता हूँ, इधर ऐड नोड बोलता हूँ। तो देखो अभी ऐसे इधर सेंटर में आ गया। अभी मैं क्या करता हूँ, एक बार इसको आप डीसेलेक्ट करो, डीसेलेक्ट करके फिर से ऐसे सेलेक्ट करना, सेलेक्ट करके इस नोड को होल्ड करके ड्रैग करता हूँ तो देखो ऐसा आ रहा है। अभी इधर ऐसे लेता हूँ, एज करके दिखा रहा है, जैसे इधर है सेंटर करके आता है तभी आपको क्लिक छोड़ देना है। तो इस लाइन पे ये सेंटर पे है अभी। अभी इसको मैं क्या करता हूँ, शिफ्ट को होल्ड करते हुए ऐसे थोड़ा ऐसे बड़ा कर लेता हूँ। ये समझ में आ रहा है आपको? सो देखो अभी इतना एरो बड़ा किया मैंने। सो इतना करने के बाद अभी ये जो लाइन है इस लाइन को डिलीट करता हूँ मैं। डिलीट करके आपको क्या करना है, यहाँ पे कलर फिल करना है। तो उसके लिए अभी मैं क्या करता हूँ, इधर इंटरेक्टिव फिल टूल में स्मार्ट फिल करके है, इसको लेके यहाँ पे क्लिक करता हूँ। अभी देखो ये सिलेक्टेड है, शिफ्ट के साथ इसको भी सिलेक्ट करना है और जो ये ट्रायंगल है इसको भी सिलेक्ट करके वेल्ड कर लेता हूँ। तो ये सिंगल ऑब्जेक्ट हुआ है। अभी इसी को क्या है और एक एक कॉपी कर लेता हूँ। कॉपी करके आपको क्या करना है, वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल करना है। सो अभी इस नोड को होल्ड करके यहाँ पे लाता हूँ। जैसे इधर इंटरसेक्शन करके आता है तभी आपको क्लिक छोड़ देना है। अभी देखो जो बाहर का जो आउटर सर्कल है इसको डिलीट करता हूँ मैं, और जो लाइन्स हमने ड्रॉ किया था इसको भी डिलीट करता हूँ। सो डिलीट करने के बाद ये जो ओवल शेप है इसको और ये जो बड़ा सर्कल है इन दोनों को सेलेक्ट करके वेल्ड कर लेता हूँ। वेल्ड करने के बाद अभी देखो यहाँ पे मुझे क्या है, ये एज दिख रहा है, इधर आर्क करना है मुझे। तो अभी इन दोनों को सिलेक्ट करता हूँ, सिलेक्ट करके वेल्ड कर लेता हूँ। वेल्ड करने के बाद अभी मैं क्या करता हूँ, इसको एक थोड़ा अलग शेड भी देता हूँ अभी के लिए। सो इसको अभी मैं क्या करता हूँ, शेप टूल से इस पॉइंट को सिलेक्ट करता हूँ। इसी तरह क्या है, इस पॉइंट को भी शिफ्ट को होल्ड करते हुए सिलेक्ट करना है आपको। सिलेक्ट करके आपको क्या करना है, इधर विंडोज़ में डॉकर्स करके है, डॉकर्स में आता हूँ। इसमें क्या है, कॉर्नर्स करके है, इसमें आता हूँ। सो थोड़ा जूम कर लो आप। सो इसमें देखो एक टेन एम एम रखा है मैंने, इसको टेन एम एम रखता हूँ। यानी इधर आपको ये आर्क प्रीव्यू दिख रहा है। अभी इसको अप्लाई करता हूँ तो देखो अभी ऐसे आर्क में आ गया ये। सो अभी इसको थोड़ा जूम आउट करता हूँ। सो अभी इस डॉकर को क्लोज करता हूँ मैं। अभी इसको क्या है, एक ब्लैक शेड देता हूँ। ब्लैक शेड देने के बाद अभी इस स्ट्रिप को क्या है, इंटरेक्टिव फिल टूल लेता हूँ। इधर इंटरेक्टिव फिल टूल से इस पॉइंट से इस पॉइंट तक ऐसे ड्रैग करता हूँ। ड्रैग करके इसको क्या है एक ब्लैक या थोड़ा ग्रे शेड देता हूँ। अभी इसी कलर को क्या है ड्रैग एंड ड्रॉप इधर करता हूँ और जो सेंटर में क्या है इधर वाइट शेड देता हूँ। सो देखो अभी ये आपको समझ में आ रहा है। अभी देखो इन सबको सेलेक्ट करता हूँ। सेलेक्ट करके इसको क्या है कंट्रोल को होल्ड करते हुए थोड़ा एंगल दिया मैंने। सो देखो अभी ऐसे आप क्या है एक Logistics के लिए क्या है एक Logo design क्रिएट कर सकते हैं। अगर ये करते वक्त आपको कुछ डाउट्स वगैरह है तो मुझे कमेंट बॉक्स में कमेंट कीजिएगा। हमारे साथ जुड़े रहने के लिए और इस चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए आप लोगों का धन्यवाद।